प्रिय दोस्तों, मैं संदीप कुमार पटेल। आज एक बार फिर हम उषा सी जे सोलह सौ आठ डब्ल्यू पी सी इंडक्शन में मासफेट को किस प्रकार लगाएँ कि हमारा मासफेट बार बार ख़राब ना हो, इसी के ऊपर यह वीडियो है। जैसा कि कभी-कभी कुछ लोग यह गड़बड़ी करते हैं कि बगैर चेक किए हुए मासफेट को निकाले और फिर मासफेट को लगा देते हैं, जिससे हमारा मासफेट फिर से ख़राब हो जाता है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने इंडक्शन को खोलकर अपने फ्यूज को एक बार शॉर्ट करके चेक करते हैं कि हमारे इंडक्शन में क्या कमी है। देखिए, इस समय हम फ्यूज को शॉर्ट किए हैं चिमटी से, तो हमारा सीरीज बल्ब फुल जल रहा है। इससे यह मालूम होता है कि हमारे फ्यूज साइड गड़बड़ी है, मतलब फ्यूज से आगे। अब इससे यह नहीं मालूम होता कि हमारा ब्रिज रेक्टिफायर ख़राब है या हमारा IGBT kharab है। इसके लिए हम अपने कॉइल के एक तार को खोल लेते हैं। खोलने के बाद हम फिर अपने फ्यूज को चिमटी की मदद से फिर से शॉर्ट करते हैं। अगर देखिए, कॉइल खोल लेने के बाद हम जब चिमटी से शॉर्ट किए तो हमारा इंडक्शन ऑन हो चुका है। अब हम ऑन ऑफ करके देखते हैं, देखिए हमारा चल रहा है। कॉइल के एक तार को खोल लेने से हमें यह कंफर्म हो जाता है कि हमारा IGBT kharab है या फिर जो हमारा यह चार टांग वाला ब्रिज रेक्टिफायर डायोड लगा हुआ है या डायोड ख़राब है। अगर कॉइल के तार को खोल लेने के बाद हम फ्यूज के तार को मतलब शॉर्ट करते हैं तो अगर हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर है वह शॉर्ट होता है तब भी हमें शॉर्टिंग मिलेगी। अगर ब्रिज रेक्टिफायर सही है तो हमें कोई शॉर्टिंग नहीं मिलेगी, हमारा इंडक्शन ऑन हो जाएगा। चलिए अब हम अपने IGBT को निकाल लेते हैं। उसके बाद जिस पर यह हमारा वीडियो है उस चीज़ को हम आपको चेक करके दिखाएंगे कि किस कारण की वजह से, किस गलती की वजह से हमारा IGBT जो है लगाने के कुछ देर बाद ख़राब हो जाता है या एक से दो दिन बाद ख़राब हो जाता है। उसी कमी को हम इस वीडियो में बताएंगे। यह हमने IGBT को निकाल लिया है। अब हम अपने फ्यूज को भी निकाल कर उसके स्थान पर दूसरा फ्यूज को लगाएंगे।
चलिए अब हमने अपने फ्यूज को निकाल लिया है। यह हमारा फ्यूज 10 एम्पियर का फ्यूज है जो बड़े साइज़ में है। अब हम इसके स्थान पर ये हमारा छोटा वाला फ्यूज जो है हम इसको लगाएंगे। ये साइज़ में भले ही छोटा है लेकिन यह भी हमारा 10 एम्पियर का ही फ्यूज है। अब हम इस फ्यूज को हम लगा लेते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, जिससे अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आसानी से पहुंच सके। चलिए अब हम एक बार जो हमारा मेन मुद्दा है इस वीडियो का उस पर हम आते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम अपने मीटर को 1000 डीसी वोल्ट पर सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद हम जो हमने कॉइल को, जो हमारी इंडक्शन में कॉइल लगी हुई होती है, उस कॉइल का जो पिन तार हम जो एक सिरा खोले हुए हैं उस सिरे को हम पहले टाइट कर लेंगे अच्छे से। अगर हम इस सिरे को ना टाइट करेंगे तो हमारा जो IGBT का जो बीच वाला पॉइंट है, प्लस वाला, जो हीट IGBT के पीछे साइड से जो हीट सिंक से कनेक्ट रहता है, उस पर हमें वोल्टेज नहीं प्राप्त होगा। इसके लिए हम अपने कॉइल के सिरे को कस लेंगे। कसने के बाद हम वोल्टेज को देकर चेक कर लेंगे, उसके बाद हम IGBT को लगाएंगे। चलिए पहले हम ब्रिज रेक्टिफायर के वोल्टेज को चेक कर लेते हैं कि हमें ब्रिज रेक्टिफायर से कितना वोल्ट प्राप्त हो रहा है। देखिए हमारे ब्रिज रेक्टिफायर से करीब 344 वोल्ट के आसपास मिल रहा है। अब यही वोल्टेज हमें IGBT के बीच वाले पिन पर और जो इसका माइनस वाला पॉइंट होता है उस पर मिलना चाहिए। देखिए एक पॉइंट हम ब्रिज रेक्टिफायर से माइनस लिए, उसके बाद बीच वाले पॉइंट पर हमें वही वोल्ट 344 वोल्ट मिला। अब हम अपने माइनस वाले पार्ट को माइनस वाला पर रखेंगे IGBT के। ये यहाँ पर भी हमें सेम वोल्टेज प्राप्त हुआ। अब हम अपने प्लस वाले पार्ट को जो बीच में रखे हुए हैं उसके IGBT के गेट वाले पॉइंट पर रखेंगे। गेट वाले पॉइंट पर देखिए हमें कोई भी वोल्टेज प्राप्त नहीं हुआ। अगर यहाँ पर पल्स के रूप में भी कोई सा भी वोल्ट आता रहेगा इस कंडीशन में तो हम IGBT लगाएँगे तो ख़राब हो जाएगा। अब हम गेट पर जो है माइनस के पार्ट को रखकर एक बार चेक करेंगे, वहाँ पर हमें माइनस उतना ही वोल्ट प्राप्त हुआ। देखिए हम प्लस वाले पार्ट को IGBT के बीच वाले पिन पर और माइनस वाले पार्ट को हम कलेक्टर मतलब गेट पर रखेंगे, तब भी हमें वही वोल्ट एकदम मिलना चाहिए जो हमें माइनस वाले ट्रैक पर IGBT के रखने पर या फिर हमें जो हमारे ब्रिज रेक्टिफायर से मिलता है वही वोल्ट सेम मिलना चाहिए। देखिए फिर से एक बार हम गेट पर रख कर चेक करते हैं, हमें कोई सा वोल्ट हमें पल्स के रूप में भी नहीं मिल रहा है। अब हम IGBT अगर लगाएंगे तो हमें हमारी जो IGBT है लॉन्ग समय तक, लंबे समय तक चलेगी, इसमें कोई ख़राबी नहीं होगी। IGBT जो लगाते हैं हम, IGBT लगाते समय हम अगर अच्छी क्वालिटी की IGBT रहेगी तो नहीं ख़राब होगी, लेकिन अगर इस भी कंडीशन पर हमें सब चीज़ चेक कर लिया, लेकिन हम अगर लोकल IGBT लगा देंगे तब भी हमारी IGBT ख़राब हो जाएगी और उसके साथ साथ जो ट्रांजिस्टर भी हैं वो भी ख़राब हो सकते हैं। इसलिए हमें जब भी लगाना चाहिए तो हमें अच्छी वाली IGBT लगाना चाहिए। IGBT जो हम लगाते हैं किसी भी Induction में वो पच्चीस एन एक सौ पैंतीस रहता है और उसके नीचे जो है छोटे से में आठ सौ तिरालीस के का जो लिखा हुआ होता है फ्रिक्वेंसी उसकी आठ सौ तिरासी हुआ रहेगा। अगर उससे कम कभी-कभी किसी इंडेक्स में एक सौ बीस लिखा हुआ होता है, अगर उसको लगा देंगे आप तो जल्दी से जल्द यूटी ख़राब हो जाती है। देखिए हमारा सब हो चुका है। अब हम जब रख कर Induction को ऑन करते हैं तो हमारा Induction ऑन हो जाता है और हमारा बर्तन को भी सेंस करता है। चलिए एक बार देखते हैं। जैसे ही हम लाइन में लगा कर ऑन किए और बर्तन को हम रखते हैं तो हमारा सीरीज बल्ब उस साइड से जल उठ रहा है अब और हमारा बर्तन सेंस हुआ दिख रहा है। देखिए हीट भी हो गया है।